नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. बेंगलुरु में दो दिन की जो बैठक हुई विपक्षी दलों की, उसमें गठबंधन का नाम रखा गया इंडिया। मेरा मानना है कि ये नाम बहुत ही अच्छा रखा गया है। अच्छा किस सेंस में? ऐसा नहीं कि नाम से कोई कोई जो है गठबंधन चुनाव जीत जाता है। ना तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में एनडीए जीता था, ना 2004 में यूपीए जीता था, जीती कांग्रेस और बीजेपी थी। तो इसलिए जो है नाम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये उसी तरह से अगर नाम से अगर चुनाव जीतने हारने लगे लोग तो मतलब दस पंद्रह लड़कों को भेज देना चाहिए अगले ओलंपिक में और उन सबका नाम उसेन बोल्ट रख देना चाहिए, तो मेडल लेके आ जाएंगे। तो नाम किस लिए मैं कह रहा हूँ अच्छा रखा, इसलिए अच्छा रखा कि वो जो विभाजन दिखाने की कोशिश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पिछले नौ साल से कर रहे हैं, उसको एक तरह से डिफाइन कर दिया है कांग्रेस पार्टी और उसके सहयोगियों ने। ये दरअसल यूपीए है नए भेष में, तो यूपीए है वो तो एक बात है, लेकिन इंडिया नाम रखना उस माइंडसेट का, उस प्रवृत्ति का, उस मानसिकता का प्रतीक है जो जो उपनिवेशवाद को बढ़ावा देती है, जो उपनिवेशवाद को स्वीकार करती है। तो इसलिए इंडिया नाम रखना मेरी समझ से बहुत अच्छा है। मतदाता के लिए आसानी हो गई है। कांग्रेस और उनके उसके साथियों ने ये स्पष्ट कर दिया है कि हम उपनिवेशवादी विचारों का समर्थन करते हैं। भारतीय जनता पार्टी पहले भी थी और पिछले नौ साल से बड़ी शिद्दत के साथ इस बात को सामने रख रही है, उस भारतीय संस्कृति की पुनर्स्थापना करने की कोशिश कर रही है। तो देश चलेगा भारतीय संस्कृति से, सनातन संस्कृति से। कांग्रेस और उसके साथी कह रहे हैं कि हम अगर सत्ता में आए तो देश चलाएंगे उपनिवेशवादी मानसिकता से। अब ये दोनों का फर्क समझ लीजिए। इसलिए जब संसद का नया भवन बना, उसका लोकार्पण हुआ, तो इन पार्टियों ने उसका बहिष्कार किया कार्यक्रम का, क्योंकि उनको प्रेम था वो उपनिवेशवादी जो पुराना भवन है संसद का, उससे। नया जो भारत ने बनाया है, जो इस देश के लोगों ने बनाया है, उससे उनको चिढ़ है, उससे नाराज़गी है, उससे उनको समस्या है। तो ये, ये विभाजन रेखा जो है, दोनों की वैचारिक विभाजन रेखा बिल्कुल स्पष्ट हो गई है कि कौन किसके लिए स्टैंड करता है। अब आप देखिए कांग्रेस की समझ और उसके साथियों की समझ, चुनाव लड़ा जाना है जो बीजेपी के खिलाफ, इन लोगों का कहना है कि बीजेपी को हटाना है, मोदी को हटाना है, तो मोदी और बीजेपी जिन इलाकों में है, चाहे नॉर्थ की बात कीजिए, चाहे वेस्ट की बात कीजिए, चाहे नॉर्थ ईस्ट की बात कीजिए, पूरब में है बीजेपी कम है और दक्षिण में बहुत कम है कर्नाटक को छोड़ के।
तो वहाँ हिंदी प्रमुख भाषा है। बीजेपी से जो असली लड़ाई होगी विपक्ष की, वो हिंदी पट्टी में होगी और गठबंधन का नाम अंग्रेजी में। तो जो खबरें अंदर से आ रही हैं उनसे पता चला कि नीतीश कुमार और सोनिया गांधी दोनों चाहते थे कि गठबंधन का नाम हिंदी में रखा जाए, लेकिन एम के स्टालिन इस बात पर अड़े कि नहीं, नाम अंग्रेजी में होना चाहिए। और इस नाम के भी कई दावेदार पैदा हो गए हैं। कोई कोई कह रहा है, कांग्रेस के लोग कह रहे हैं कि राहुल गांधी का विचार है, उन, उनका आइडिया था। आम आदमी पार्टी के लोग कह रहे हैं कि नहीं, ये अरविंद केजरीवाल का विचार था। और तमिलनाडु की जो पार्टी है, रीजनल पार्टी है वीसीके, उसके नेता का कहना है कि ये ममता बनर्जी का आइडिया था। अब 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 इसके इसके दावे प्रतिदावे हैं, किसका आइडिया था जो भी हो, लेकिन सर्वसम्मति से स्वीकार किया गया, बात असली है। ये अंग्रेजी से प्रेम, उपनिवेशवाद से प्रेम, तो ये जो कॉलोनियल माइंडसेट में अभी भी है, उसी से देश को निकालने की कोशिश modi नौ साल से कर रहे हैं और उनको बहुत हद तक सफलता मिली है। जिस तरह से भारतीय संस्कृति के प्रति लोगों के मन में सम्मान लौटा है, जिस तरह से गर्व की भावना लौटी है, वो इस बात का प्रमाण है कि नरेंद्र मोदी सफल हो रहे हैं अपने प्रयास में। और ये नाम रखकर गठबंधन का विपक्षी दलों ने एक तरह से स्पष्ट कर दिया है कि कौन किस खेमे में खड़ा हुआ है। तो मुख्य रूप से 2024 की लड़ाई इंडिया बनाम भारत होगी। भारत हमारे संविधान में लिखा है, इंडिया that is Bharat. तो भारत ही नाम है इस देश का। अंग्रेजों ने भले ही ये नाम दिया हो और वो वो लिगेसी चली आ रही है, आज़ादी के बाद हमको बदलना चाहिए था, नहीं बदला। संविधान में लिखना पड़ा कि इंडिया that is Bharat. इसके बावजूद उस कॉलोनियल लिगेसी से अभी तक कांग्रेस पार्टी और उसके साथी जुड़े रहना चाहते हैं। तो ये देश के लोगों को तय करना है कि देश उपनिवेशवाद के रास्ते पर चलता रहेगा जैसे चल रहा था आज़ादी के बाद से, या फिर पिछले नौ साल से जिस तरह से उसको भारतीय संस्कृति के रास्ते पर चलाने की कोशिश हो रही है उस पर चलेगा। अच्छा, ये नाम क्यों रखा गया उसके उसका भी कारण समझिए। नाम बदलने की क्या ज़रूरत थी? बीजेपी का जो गठबंधन है एनडीए, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, उसका नाम बदलने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो यूपीए का यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, उसका नाम बदलने की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि कांग्रेस पार्टी और उसके साथियों को मालूम है कि यूपीए की जो लिगेसी है वो इस देश के मतदाताओं के मन में एक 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 वितृष्णा की भावना पैदा करती है। वो 2004 से 2014 तक यूपीए का शासन था, जिसकी मुख्य कर्ता धर्ता कांग्रेस पार्टी थी। उस दाग को छिपाने के लिए इंडिया नाम सामने लाया गया।
जिससे लोगों को यूपीए की याद ना आए। जब कांग्रेस और उसके गठबंधन के साथियों की बात हो तो लोगों का ध्यान यूपीए की ओर ना जाए। यूपीए भ्रष्टाचार, भाई भतीजावाद, क्रोनी कैपिटलिज्म, जो भी बुरा हो सकता है वो सब आपको यूपीए के 10 साल के शासन में मिलेगा। और इसी इसी वजह से कांग्रेस पार्टी की दुर्दशा पिछले दो लोकसभा चुनाव से हो रही है। उस छवि से, यूपीए की जो छवि है उससे निकलने की कोशिश है, इसलिए यूपीए का नाम नहीं रखा गया, क्योंकि छः सात पार्टियों को छोड़कर बाकी सब पार्टियां ऐसी हैं जो यूपीए से किसी न किसी रूप में जुड़ी हुई है। तो ए, एक कारण तो ये था। दूसरा कि ये मुद्दा बनाने की कोशिश जो राहुल गांधी ने कहा, दूसरे बाकी नेताओं ने कहा कि अब ये इंडिया बनाम एनडीए, और उसको आगे बढ़ाते हुए कहा इंडिया बनाम मोदी होगा। तो इसके पीछे मकसद क्या है कि चुनाव 2024 का चुनाव मोदी बनाम राहुल गांधी न बनने पाए। इस बात भारत जोड़ो यात्रा के बाद कांग्रेस में थोड़ा आत्मविश्वास आया था और कर्नाटक के विधानसभा चुनाव के नतीजे के बाद और ज़्यादा कांग्रेस इस दिशा में बढ़ रही थी कि राहुल गांधी को प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में प्रोजेक्ट किया जाएगा, लेकिन कदम पीछे खींच लिए। क्यों? क्योंकि साथी दल इसके लिए तैयार नहीं है, देश में इसके प्रति माहौल नहीं है। तो राहुल गांधी को शील्ड करने के लिए, बचाने के लिए कि ये मोदी बनाम राहुल ना हो जाए, उसके लिए ये इस ये नाम लाया गया है। दूसरी बात देखिए, हमारे देश में पिछले काफ़ी समय से जो नेशनल इलेक्शन है यानी लोकसभा के चुनाव हैं वो क्वासी प्रेसिडेंशियल हो चुके हैं, बल्कि राज्यों के भी हो चुके हैं। लोग जानना चाहते हैं कि प्रदेश का मुख्यमंत्री कौन होगा, लोग जानना चाहते हैं कि देश का प्रधानमंत्री कौन होगा। अगर हम इस पार्टी को वोट दे रहे हैं तो इसका प्रधानमंत्री कौन होगा, यानी बीजेपी को वोट दे रहे हैं तो उनको मालूम है कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री होंगे। अगर वो इंडिया नाम के इस नए गठबंधन को, जो यूपीए का नया स्वरूप है, उसको वोट दे रहे हैं तो प्रधानमंत्री कौन होगा उनको नहीं मालूम है, और ये बताना भी नहीं चाहते। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा बेंगलुरु में कि कांग्रेस जो है प्रधानमंत्री का पद नहीं चाहती। भाई सवाल यह है क्यों नहीं चाहती है? अब आप इस खतरे को भापिए। जब जब गठबंधन की सरकार बनी है कांग्रेस के समर्थन से और कांग्रेस का प्रधानमंत्री नहीं रहा है, वो सरकार नहीं चली है। उस सरकार का जीवन आप देखिए, शुरू कीजिए चौधरी चरण सिंह, उसके बाद एच डी देवेगौड़ा, इंद्र कुमार गुजराल, चंद्रशेखर, ये सब सरकारें, इनका अधिकतम एक सरकार का जो कार्यकाल रहा वो ग्यारह महीने का रहा। तो कांग्रेस अगर प्रधानमंत्री पद नहीं चाहती तो आप मानकर चलिए, अगर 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 सरकार बनती है तो वो सरकार नहीं चलेगी। या फिर कांग्रेस टाइम बाई कर रही है कि हम ताकतवर होकर उभरे हैं। वो पांच राज्यों के विधानसभा के चुनाव जो हो रहे हैं उसके फैसले का इंतज़ार कर रही है, उसके नतीजे का इंतज़ार कर रही है कि अगर उसमें उसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रहे, जिन राज्यों में सरकार है वहाँ बनी रहे, जहाँ नहीं है वहाँ भी बन जाए, तब वो ताकत की पोजीशन से बार्गेन करने की स्थिति में होगी, टर्म्स डिक्टेट करने की परिस्थिति में होगी, तब उसका दावा आएगा प्रधानमंत्री पद का। ये मानकर चलिए कि किसी भी गठबंधन में जो सबसे बड़ी पार्टी है, जो गठबंधन की धुरी है, अगर उसका प्रधानमंत्री नहीं होगा तो वो सरकार नहीं चलेगी। अगर अगर 1998 में जो गठबंधन बना, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए, उसके प्रधानमंत्री अगर अटल बिहारी वाजपेयी न होते तो वो सरकार नहीं चलती। इसी तरह से यूपीए बना तो यूपीए का प्रधानमंत्री अगर कांग्रेस पार्टी का ना होता तो वो भी सरकार न चलती। अब आप देखिए, इस बैठक में उम्मीद थी कि कोई संयोजक नियुक्त होगा। नीतीश कुमार को बड़ी उम्मीद थी। शरद पवार तो ये मानकर शायद बैठे हुए थे कि उनके अलावा कौन हो सकता है संयोजक। सोनिया गांधी को इस बैठक में बुलाया गया। सोनिया गांधी यूपीए के चेयरपर्सन हैं, तो उनका इस गठबंधन का चेयरपर्सन होने का दावा बड़ा मजबूत था। अगर सोनिया गांधी को कुछ मिलना नहीं था तो उनके इस बैठक में आने का कोई मतलब नहीं था। सिर्फ दो मिनट बोली हैं वो पूरे बैठक के दौरान। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि सहमति अंदर बनी नहीं। नाम को लेकर भी विवाद हुआ। ऐसा बताया जा रहा है कि कई नेता, खासतौर से उत्तर भारत के नेता, ये चाहते थे कि नाम हिंदी में हो, लेकिन एम के स्टालिन अड़ गए थे कि नहीं, नाम अंग्रेजी में होना चाहिए। तो सिर्फ नाम तय हुआ और अगली बैठक की जगह तय हुई और ये घोषणा हुई कि 11 सदस्यों की स्टीयरिंग कमेटी बनेगी। वो भी नहीं बनी। वो मुंबई में तय होगा कि उस स्टीयरिंग कमेटी में कौन लोग होंगे। और इस बैठक का, इस नए गठबंधन का पहला प्रस्ताव कि हम सत्ता में आए तो जातीय जनगणना कराएंगे। अब आप देखिए, कोई नया नैरेटिव ही नहीं है, कोई नई बात कहने को है ही नहीं, कोई कोई नया विचार, कोई नया नारा, कोई नया विकल्प, उसके बारे में खामोशी है, कुछ भी बोलने के लिए नहीं है। पटना की बैठक के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें अरविंद केजरीवाल और उनके साथी नहीं रुके, चले गए थे। यहाँ बेंगलुरु में जो बैठक हुई उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में अखिलेश यादव नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव तीनों नहीं रुके प्रेस कॉन्फ्रेंस में, तीनों नहीं नजर आए। तो इसके संकेत क्या हैं ये आप अंदाज़ा लगाइए, पता चलेगा धीरे धीरे। मुंबई से पहले तो ज़रूर पता चलेगा। बेंगलोर में एक बड़ा प्रसिद्ध इंस्टीट्यूट है, national institute of advance studies, उसका उसका एक शोध आया है और इस शोध को जो जिन्होंने लीड किया है, जो मुख्य कर्ता धर्ता इसके हैं नरेंद्र वाणी, उन्होंने अध्ययन किया है पिछले 10 लोकसभा चुनावों का, चौरासी से लेकर 2019 तक। चौरासी का कट ऑफ ईयर इसलिए लिया है कि चौरासी से बीजेपी ने चुनाव लड़ना शुरू किया। आपको याद होगा 1980 में बीजेपी बनी, लेकिन 1980 का लोकसभा चुनाव वो जनता पार्टी के घटक के रूप में लड़ी थी। पार्टी का गठन जो है वो लोकसभा चुनाव के बाद हुआ था। तो उन्नीस सौ चौरासी से 1984 से 2019 10 लोकसभा चुनाव हो चुके हैं। उनका अध्ययन, उनके उनके रिजल्ट का अध्ययन करने के बाद उन्होंने कहा कि दो तरह के कन्फ्लिक्ट होते हैं नेशनल इलेक्शन में, एक ruling party versus opposition party और दूसरा नेशनल वर्सेस लोकल। उनका गठबंधन जब होता है तो वो मानकर चलती हैं पार्टियां कि उनके पास लॉयल ट्रांसफरेबल वोट है, कि वो सब मिलेंगे, जितने सबके वोट हैं सब जुड़ जाएंगे। ऐसा होता नहीं है। तो उन्होंने बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात बताई है। उन्होंने कहा कि बड़े चुनाव में लोगों की दृष्टि, बड़े चुनाव से मतलब लोकसभा चुनाव, लोगों की दृष्टि नेशनल होती है और छोटे चुनाव यानी विधानसभा में लोगों की दृष्टि लोकल होती है। इसलिए जहां गठबंधन होता, जहां क्षेत्रीय दल बहुत ज़्यादा होंगे अगर, तो उसका फ़ायदा नेशनल पार्टीज़ को मिलेगा लोकसभा चुनाव में। इसीलिए उन्होंने कहा कि जो एफपीटीपी सिस्टम है उसमें देखिए फ़ायदा मिलता है नेशनल पार्टियां, दो नेशनल पार्टियां हैं कायदे से, बीजेपी और कांग्रेस, दोनों का वोट शेयर लगातार इन 10 चुनावों में 20% से 20% के आसपास या उससे ऊपर रहा है। तो उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव में लोग नेशनल माइंडसेट के साथ वोट देते हैं और विधानसभा में लोकल माइंडसेट के साथ। इसलिए आपको अंतर दिखाई देता है कि एक पार्टी जो राज्य में हार जाती है वो लोकसभा चुनाव में बम्पर परफॉर्मेंस करती है, उसके उलट जो लोकसभा में बम्पर परफॉर्मेंस करती है वो राज्य विधानसभा के चुनाव में खराब करती है या हार जाती है। वो इसी वजह से है। एक और बड़ी महत्वपूर्ण बात उन्होंने कही है। उन्होंने कहा कि नेशनल पार्टी का रीजनल पार्टियों से जब अलायंस होता है तब जो नेशनल पार्टी है उसका वोट रीजनल पार्टी को न जाकर उसकी विरोधी नेशनल पार्टी को चला जाता है। तो कांग्रेस के गठबंधन में तो रीजनल पार्टियों और स्ट्रांग रीजनल पार्टियों की भरमार है। बीजेपी के साथ जो रीजनल पार्टीज़ हैं बहुत छोटी हैं, उनका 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 जो है प्रभाव क्षेत्र बड़ा सीमित है।
और उनमें से कितनी कितनी सीटें कौन लड़ेगा, बीजेपी जो के जो मतलब ये कहने को तो सैंतीस पार्टियों की बैठक हुई है, लेकिन इन सबको मिलाकर जो लोकसभा चुनाव लड़ा जाएगा, मुझे नहीं लगता कि बीजेपी के अलावा जो उसके अलायंस पार्टनर्स हैं वो पचास पचपन से ज़्यादा सीटों पर लड़ेंगे। लेकिन कांग्रेस के जो अलायंस पार्टनर हैं वो सवा दो सौ, ढाई सौ सीटों से कम पर नहीं लड़ेंगे। नरेंद्र पाणी का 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 जो रिसर्च है, उनकी उनका जो शोध है, वो कहता है कि ऐसी हालत में, यानी जो कांग्रेस के साथ रीजनल पार्टीज़ हैं, जब लोकसभा चुनाव में मतदान का समय आएगा तो कांग्रेस का वोट जहां रीजनल पार्टी के उम्मीदवार हैं वहां वो बीजेपी को चला जाएगा। इसलिए कांग्रेस के लिए खतरा ज़्यादा है इस गठबंधन में। वो एक तरह से चेतावनी दे रहे हैं या कहें आगाह कर रहे हैं। लेकिन कांग्रेस अब बहुत आगे जा चुकी है, वहाँ से पीछे लौटने का कोई सवाल नहीं है। तो ये ये 2024 का चुनाव, ये ये उनकी जो थ्योरी है उसको एक बार और टेस्ट करेगा कि इतनी बड़ी संख्या में अगर रीजनल पार्टीज़ हों साथ किसी नेशनल पार्टी के, तो क्या तब भी, और ख़ास तौर से इस, इतनी स्ट्रांग हो जो अपने अपने राज्यों में जिनका वर्चस्व हो, तब क्या होता है? तब भी क्या ऐसी स्थिति में कांग्रेस का वोट बीजेपी को चला जाएगा? ये बहुत इंटरेस्टिंग होगा देखने का। लेकिन इसका पता पता तो 2024 के चुनाव के नतीजे आने के बाद ही चलेगा। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।